Team India के कप्तान rohit sharma और चीफ सेलेक्टर ajit agarkar की अगुवाई में World Cup दो हज़ार तेईस के लिए टीम इंडिया का चयन किया गया। World Cup दो हज़ार तेईस के लिए चुनी गई टीम में कप्तान rohit sharma और चीफ सेलेक्टर ajit agarkar ने तीन ऐसे तेज गेंदबाजों को नजरअंदाज कर दिया है जो हर गेंद एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से फेंक सकते हैं। इस लिस्ट में पहले गेंदबाज हैं umran malik. umran malik ने टीम इंडिया के लिए अपना पहला मुकाबला साल दो हज़ार बाईस में आयरलैंड दौरे पर खेला था। उमरान ने इंटरनेशनल लेवल पर टीम के लिए दस वनडे मुकाबले और आठ टी ट्वेंटी मैच खेले हैं। दोनों ही फॉर्मेट में खेलते हुए उमरान का प्रदर्शन कुछ खास नहीं था, जिसके चलते टीम मैनेजमेंट ने umran malik को World Cup दो हज़ार तेईस के लिए टीम इंडिया में शामिल करना सही नहीं समझा। इस लिस्ट में दूसरे गेंदबाज हैं Shivam mavi. Shivam mavi ने अब तक टीम इंडिया के लिए केवल टी ट्वेंटी फॉर्मेट ही खेला है। शिवम ने टीम इंडिया के लिए अब तक छह टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं, जिसमें उन्होंने सात विकेट हासिल किए हैं, लेकिन इस दौरान उनकी इकोनॉमी रेट काफी अधिक थी, जिसके चलते उन्हें I P L दो हज़ार तेईस के बाद से टीम इंडिया के लिए टी ट्वेंटी फॉर्मेट में भी खेलने का मौका नहीं मिला है। इस लिस्ट में तीसरे गेंदबाज हैं kamlesh nagarkoti. kamlesh nagarkoti ने अब तक टीम इंडिया के लिए इंटरनेशनल लेवल पर नहीं खेला है। नगरकोटी ने इंडिया के लिए साल दो हज़ार अठारह का अंडर नाइनटीन world cup खेला था, जिसमें उन्होंने अपनी गेंदों की रफ्तार से सभी क्रिकेट एक्सपर्ट को इम्प्रेस कर दिया था। लेकिन साल दो हज़ार उन्नीस में उन्हें कमर से जुड़ी इंजरी हो गई, जिसके चलते वो अगले दो साल क्रिकेट के मैदान से दूर रहे। हाल ही में उन्होंने घरेलू क्रिकेट में वापस से खेलना शुरू किया है। kamlesh nagarkoti घरेलू क्रिकेट में राजस्थान की तरफ से खेलते हैं। कमलेश ने अब तक खेले तीन फर्स्ट क्लास मैच में सात विकेट हासिल किए हैं। वहीं बाईस लिस्टे मुकाबलों में उन्होंने सत्ताईस विकेट हासिल किए हैं। दोस्तों, आपके हिसाब से और किस खिलाड़ी को World Cup team में जगह मिलनी चाहिए थी, कमेंट करके जरूर बताएं। क्रिकेट से जुड़ी रोचक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।